हाँ जी, अगर आपकी भी haryana board की सितंबर अक्टूबर में होने वाली है परीक्षा तो आज की वीडियो आपको लास्ट तक जरूर देखनी चाहिए। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कब से आपके एग्जाम स्टार्ट होंगे, कब तक आपकी datesheet आएगी, क्या पैटर्न रहेगा और सबसे मेन चीज़ जो आज की वीडियो का मेन मुद्दा है, तैयारी कैसे करनी है इन एग्जाम्स की। तो आज की वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Haryana board open compartment CTP reappear 12th compartment के जो एग्जाम्स हैं उनको लेकर haryana board यहां पर तैयारियों में लगा हुआ है। haryana board की तरफ से जो अपडेट है वो है कि जल्दी ही आपके जो है एग्जाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे। लेकिन अब बात आती है एग्जाम्स कंडक्ट कब से होंगे, तो इसमें एक बड़ा ट्विस्ट आ गया है। अभी अभी एक नोटिस आया था दो चार दिन पहले, मैं आपको वो नोटिस दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें haryana board ने जो सितंबर की आपकी परीक्षाएँ थी, कंपार्टमेंट, आंशिक अंक सुधार, पूर्ण अंक सुधार, इनकी यहाँ पर जो लास्ट डेट है उसको एक्सटेंड कर दिया है फॉर्म भरने के लिए। हज़ार रुपये फीस के साथ अट्ठाईस नौ दो हज़ार तेईस आप लोग देख सकते हो। यानी कि अब जो है अट्ठाईस सितंबर तक तो फॉर्म ही भरे जाएंगे, उसके बाद एग्ज़ाम होगा। तो आप यहाँ से ही क्लियरली समझ गए होंगे कि आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो अट्ठाईस सितंबर के बाद ही होंगे। अब अब बात करते हैं आपके एग्ज़ाम्स अट्ठाईस सितंबर के बाद कब हो सकते हैं। देखिए, इन एग्ज़ाम्स का नाम ज़रूर सितंबर अक्टूबर परीक्षा है, लेकिन ये जो एग्ज़ाम्स हैं वो आपके अक्टूबर में होंगे और ये डिसीजन लिया गया है क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स थे क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के जो कि फॉर्म भरने से वंचित रह गए थे, तो उन्हीं को एक मौका देने के लिए haryana board ने थोड़ी सी डेट्स को आगे और एक्सटेंड कर दिया है। तो अब बात करें क्लियरली, आपके एग्जाम्स अब यहाँ पर अट्ठाईस के बाद होंगे। admit card आपके एग्जाम से लगभग सेवन से एट डेज पहले आ जाएगा, यानी कि admit card आपके हो सकते हैं कि सितंबर लास्ट तक आ जाएं। तो ये तो बात हो गई इंपॉर्टेंट डेट्स के ऊपर। अब हम बात करते हैं एग्जाम के बारे में और भी जो बातें होती हैं जैसे कि सिलेबस, पैटर्न और तैयारी कैसे करें। तो सबसे पहले बात करूँ सिलेबस, सिलेबस वही रहेगा जो कि आपका मार्च के एग्जाम में था, पैटर्न भी वही रहेगा जो कि आपके मार्च के एग्जाम में था। उसके लिए आप हमारी पुरानी वीडियोज़ देख सकते हैं। अब बात करता हूँ तैयारी कैसे करें, सबसे मेन मुद्दा। तो तैयारी के लिए मैं कुछ आपको टिप्स, कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ जिनको आपको फॉलो करना है और उन पॉइंट्स को फॉलो करके इन एग्ज़ाम्स में आप हंड्रेड परसेंट अच्छा रिजल्ट ला सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट, आपको इन एग्ज़ाम्स की तैयारी के लिए आपके जो अभी पेपर हुए थे मार्च के अंदर, उनकी हेल्प लेनी है। यानी कि उन पेपर्स को आप इकट्ठा करिए, कहीं से भी करिए, और उनके अंदर जो क्वेश्चंस थे उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए। क्योंकि मैंने देखा अब जो जुलाई में पेपर हुए थे उनमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस वही रिपीट थे, बल्कि वैसे ही रिपीट थे, समझ गए। तो आप सब ओपन वालों के लिए इससे अच्छा मौका क्या होगा कि उनको देख के समझो कि भाई उनके जो है कैसे यहाँ पर क्वेश्चंस आए, क्या पैटर्न रहा। तो आपको भी क्या करना है, आपके जो पहले वाले पेपर्स थे उनकी हेल्प लेनी है और ये जो अब जुलाई में हुए थे इनको भी देख लेना, ठीक है, क्योंकि सिलेबस ओपन रेगुलर का एक ही है, पैटर्न एक ही है, समझ गए।
सेकंड नंबर पे एक बात आपको ध्यान रखनी है कि आपको जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अच्छे से करने हैं, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट देखे हैं जो कि अभी जो एग्ज़ाम दे के आए हैं उनका एक ही कहना है कि भाई प्रीवियस ईयर के सिर्फ और सिर्फ चार साल के जो पेपर्स थे वो हमने किए थे और हम जो है ईजिली पास हो गए। तो अगर आप लोग भी पिछले चार साल के पेपर कर लेते हो तो भाई बिल्कुल आराम से पास हो जाओगे। और एक सबसे मेन बात बता देता हूँ, पढ़ना पड़ेगा। अगर आप ये सोच रहे हो कि बिना पढ़े जैसे कि पहले एग्ज़ाम दिए थे मार्च में वैसे ही अब दोगे तो फिर पास नहीं होगे, समझ गए। तो आपको जो है पढ़ना पड़ेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा तीसरे नंबर की एक बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपको कोई भी क्वेश्चन जो है पेपर में छोड़ के नहीं आना है, ये बात आप ध्यान रखिए, क्योंकि बोर्ड वालों को पता है कि भाई ये जो पेपर हो रहे हैं ये दूसरा चांस दे रहे हैं हम लोग, तो उनको जो है थोड़ा सा ये पता है कि भाई ईजी क्वेश्चंस डालने हैं, इसके अलावा चेकिंग भी ईजी रखनी है, तो आपको कोई भी यहाँ पर क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। इसके अलावा आपको मैंने बता ही दिया कि भाई प्रीवियस ईयर, इसके अलावा आपके जो अभी पेपर हुए थे वो, और एक चीज़ और रह गई N C E R T. N C E R T अगर आप पढ़ लोगे, एन सी ई आर टी के क्वेश्चंस, एन सी ई आर टी के जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस होते हैं, तो भी आपको यहाँ पर बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो ये तीन चार चीज़ें आप ध्यान रखो और आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि इनसे ही आप आराम से पास हो जाओगे। और जिसको भाई बहुत अच्छे नंबर लेके आने, टॉप करना हो, वो फिर यहाँ पर जो है पूरी की पूरी मेहनत उसको करनी पड़ेगी। सारे के सारे N C E R T, previous year questions पिछले लगभग छः सात सालों के, इसके अलावा सारे के सारे पेपर्स और यहाँ पर रिवीजन पेपर। लेकिन अगर पास होना है तो मैंने आपको बता दिया, ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ एन सी ई आर टी देख लो, अपने चार सालों के पेपर देख लो और जो अभी पेपर हुआ था आपका मार्च में वो कर लो, इससे आराम से पास हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक बात आपको ध्यान रखनी है, ओपन के अंदर जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपके डायरेक्ट आएंगे, डायरेक्ट टू द टॉपिक, यानी कि कोई भी टॉपिक है उसके डायरेक्ट क्वेश्चन, समझ गए। जैसे टॉपिक है इलेक्ट्रिक मोटर, तो व्हाट इज़ इलेक्ट्रिक मोटर, ऐसे क्वेश्चंस, ठीक है। टॉपिक है ह्यूमन हार्ट, तो व्हाट इज़ ह्यूमन हार्ट, यानी कि व्हाट वाले क्वेश्चन, डिस्क्राइब वाले क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चंस आएंगे डायरेक्ट, समझ गए। तो ये सारे के सारे स्टेप्स फॉलो करके आप लोग इन एग्जाम्स में अच्छे से यहाँ पर जो है अपने अच्छा स्कोर कर सकते हो। इसके अलावा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की pdf भी हैं, तो वो भी आप लोग जो है खरीद सकते हो। तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको एक इंस्टाग्राम आईडी मिल जाएगी, वहाँ पर आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।